नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ज्योतिषाचार्य राजेश। Anokha sutra में आपका स्वागत है। आज अनोखे सूत्र में एक अनोखा आपको सूत्र बताने जा रहा हूं जो ज्योतिष और Totke से जुड़े हुए हैं। इसलिए आपसे निवेदन है कि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस करें। आज जो मैं सूत्र बताने जा रहा हूं Totke से जुड़ी हुई है और बहुत प्रचलन में आया हुआ, आप भी इसे जानते होंगे, ghore ki nal ki anguthi. क्या सच में यह चमत्कारी होते हैं, फायदेमंद होते हैं? लेकिन कंडीशन एक है, उसके बाद ही चमत्कारी साबित होंगे। शनिवार के दिन चलता हुआ घोड़ा के आगे की पैर से यदि नाल खुलकर गिरे और आपने उसे प्राप्त कर लिया और उसे आप ले जाकर के बिना आग में तपाए अपने बीच वाली उंगली के नाप का अंगूठी बनाया और शनिवार को धारण कर लिया तो वह चमत्कारिक लाभ देता है। लेकिन एक बात बताएं आप, क्या ऐसा संभव है कि शनिवार के दिन ही आपको काले घोड़े के आगे पैर वाली नाल मिल जाए? ऐसे भाग्यशाली तो हम सब है नहीं जो शनिवार को मिले, तो फिर क्या होगा? अब मैं आपको दूसरे रूप के बारे में बताता हूं जिनका मैंने प्रयोग किया और जिनका अनुसंधान करके प्रयोग किया कई लोगों को, कई लोगों पर, और उसका रिजल्ट अच्छा आया कि कैसे हम घोड़े के नाल प्राप्त करें और उस घोड़े के नाल से हम कैसे अंगूठी बनावे और उसे चमत्कारी बनावे और कैसे उसे धारण करें। बहुत स्पेशल बात है, बहुत ही रहस्यमय बात है। इसे ध्यान से समझें, एक एक पॉइंट को ध्यान से समझें, उसके बाद ही अंत में आप अंगूठी पहनेंगे। नहीं तो कोई भी एक बात मिस हो गई तो वह अंगूठी चमत्कारी नहीं रह जाएगा। सबसे पहली बात, यह प्रयास हो कि घोड़े, कोई भी घोड़ा जिन्होंने नाल पहनकर चल चुका है, चला है, कोई भी घोड़ा, वह घोड़े के मालिक से आप नाल खरीद ले, वो निकाल के दे देगा। एक बात तो हो गई कि चलते हुए घोड़े का आपने नाल खरीदा। याद रखें, शनिवार को परचेज करें आपने, एक अच्छी बात है। यदि संभव हो तो आगे पैर का नाल मांगे उनसे, और जो भी आप उसे धन दे उसे एक रुपया बढ़ा के दे, दो सौ इक्यावन, पाँच सौ एक जो मांगे, बार्गेनिंग नहीं करना है, दे देना है। आपने घोड़े की नाल परचेज की शनिवार को, आप आ गए सोनार के दुकान पर।
वहां उन्होंने आपने कहा कि इसे बिना आग में तपाए अंगूठी बनाए, आप बैठकर बनावे, यह रहस्य याद रखे, और बिना तपाए उस अंगूठी का निर्माण करावे अपनी बीच वाली उंगली की, बाएं हाथ की बीच वाली उंगली की, याद रखें। जब वह अंगूठी निर्मित हो जाता है उसे आप अपने घर ले आए शनिवार को, और शनिवार को उसे सरसों तेल में रात में डाल के छोड़ दें। आप उसे एक सप्ताह तक भूल जाएं, एक सप्ताह तक उसे उसी रात में रहने दे। अगले शनिवार को उसे उस सरसों तेल से बाहर निकाले। दोस्तों, एक ऐसा रहस्य है, एक तो घोड़े की नाल जिस विधि से हमने प्राप्त करने के लिए बताया उसी विधि से प्राप्त करें। दूसरी बार उसको शुद्धिकरण करना और उसके प्रभाव को बढ़ाना। सरसों तेल शनिदेव का प्रतीक है। लोहा जो घोड़े के नाल है, लोहे की होती है, वह भी शनिदेव की धातु है। और काला घोड़ा मिले चाहे ना मिले, मिल जाती है तो काला घोड़ा पर भी शनिदेव का प्रभाव है, काले रंग पर। इस तरह से प्राप्त किया गया, अंत तक हमने उसे पावरफुल बनाया। और उस अंगूठी को निकालना है अगले शनिवार को। इस शनिवार को आपने खरीदा है तो अगले शनिवार को याद रखें, एक मुहूर्त है, उस मुहूर्त का प्रयोग करना है, उस समय का प्रयोग करना है, और वह है ग्यारह पैंतीस से बारह पच्चीस दोपहर का। यह समय भी नहीं भूलना है आपको। आप ठीक ग्यारह पच्चीस में उस अंगूठी को सरसों तेल से बाहर निकालें, फिर उसे अच्छी तरह से धोए, गंगा जल से भी धोए, शुद्धिकरण करें, उसे भगवान के पास रखे, एक अगरबत्ती जलाए और उस अगरबत्ती को पहले अपने इष्ट गणेश देवता को दिखाएं और फिर अंगूठी को दिखाएं। अंगूठी को अगरबत्ती दिखाने के उपरांत आप हाथ जोड़कर उन्हें निमंत्रण दे कि हे नगद अंगूठी देवता, मैं आपको आज से धारण कर रहा हूं, आप मुझे सुख समृद्धि धन वैभव ऐसी सफलता जो आपकी मनोकामना है बोल दे दीजिए। बोल के आप दाहिने हाथ से उस अंगूठी को माथे से लगाइए, हृदय से लगाइए और बाएं हाथ के बीच वाले में पहन लीजिए और बस हो गए, आपकी ये अंगूठी धारण करना संपन्न हो गया। लेकिन याद रखें दोस्तों, जो भी तरीका हमने बताया है शुरू से अंत तक उसको जरूर पालन कीजिएगा, उसके बाद ही यह सफलता आपको दिखेगी। एक भी बात यदि छूटती है तो उसके प्रभाव घट जाएंगे। हमने सौ परसेंट तक उसे प्रभावशाली और चमत्कारी बनाने के लिए उसको विधि से मुहूर्तों का प्रयोग किया है।
और उस मुहूर्त के प्रयोगों के उपरांत ही उसे हमने आपको पहनाया है, इसलिए वह निश्चित चमत्कारिक होगा और लाभदायक होगा। अब प्रश्न उठता है कि यह ghore ki nal ki anguthi किसे पहनना चाहिए और किसे नहीं। जिनके ऊपर शनि की साढ़े साती हो, शनि की ढैया हो, उन्हें तो अवश्य पहनना चाहिए। बाकी लोगों को आजमाने के ख्याल से पहन सकते हैं, लेकिन मेष राशि वाले जो बाकी लोग जिनके ऊपर शनि के साढ़े साती और ढैया नहीं है, वो मेष लग्न वाले, सिंह लग्न वाले, वृश्चिक लग्न वाले, साथ साथ में कर्क लग्न वाले और धनु लग्न और मीन लग्न वाले आदमी इसे धारण नहीं करें। यदि शनि की साढ़े साती या ढैया आपके ऊपर नहीं चल रहा तो बाकी लग्न वाले धारण कर सकते हैं। इस तरह दोस्तों आप इसका लाभ लें। मैं समझता हूं आप अच्छी तरह से सब समझ गए, आप इसका निश्चित लाभ लें। धन्यवाद।